भारतीय कप्तान Rohit Sharma ने बहुत अच्छी कप्तानी की। ये बात अलग है कि बल्ले से दोनों ही मुकाबले में कोई अच्छा योगदान नहीं दे पाए, लेकिन कप्तानी की दास देनी होगी और नतीजा भी यही रहा कि दूसरा मुकाबला भारतीय टीम के पक्ष में गया। भारतीय टीम ने एक करारी जीत मिली, भारतीय टीम को एक करारी हार मिली इंग्लैंड की टीम को। जिस तरीके से युवा बल्लेबाजों ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया, खासतौर पर शुभमन गिल और यशस्वी जायसवाल की जो काबिल तारीफ बल्लेबाजी थी, शुभमन गिल का कमबैक था वो बहुत ही अच्छा था और कप्तानी में जिस तरीके से बॉलिंग का रोटेशन हुआ, फील्डिंग का प्लेसमेंट हुआ, सभी का एक नतीजा निकला। भारतीय टीम ने बहुत बढ़िया शिकस्त दी इंग्लैंड को टीम को और जिस तरीके से कप्तानी थी श्वेता, मुझे लगता है अब जो है कप्तान के रूप में अच्छा कर रहे हैं Rohit Sharma.
बिल्कुल बहुत अच्छी कप्तानी करी है, बस बैटिंग से थोड़ा कंट्रीब्यूशन नहीं दे पाए। अगर बल्लेबाजी में भी उनका एक आध मतलब शतक या अर्धशतक आ जाता तो बहुत खुशी होती, लेकिन चलो बैटिंग से कुछ कंट्रीब्यूट नहीं कर पाए, लेकिन जो जिन्होंने कंट्रीब्यूट किया, जैसे शुभमन गिल की बात कर लीजिए या यशस्वी जायसवाल को बात कर ली बात कर लीजिए, उन्हें लीड Rohit Sharma ने ही किया।
बिल्कुल। बिल्कुल।
किसी ने नहीं सोचा था कि Rohit Sharma एक यंग टीम के साथ मैदान में उतरेंगे और वो टीम मैच जीत जाएगी, क्योंकि जब पहला मुकाबला हम हारे थे हैदराबाद टेस्ट में तो वहां पे रविंद्र जडेजा थे आपके पास, Virat कोहली हालांकि नहीं थे, केएल राहुल थे, लेकिन वहां पे मुकाबला हम हार गए थे।
केएल राहुल थे, बिल्कुल,
लेकिन यहाँ पे आपके पास केएल राहुल भी नहीं थे, जडेजा भी नहीं थे, इतनी यंग टीम थी, बिल्कुल यंग टीम थी और उनके साथ आप मुकाबला जीते, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है।
और फिर एक डेब्यू भी हो गया था। बिल्कुल बड़ी बात है, क्योंकि आपके पास दो दिग्गज खिलाड़ी नहीं हैं, जिन दो खिलाड़ियों ने बहुत अहम रोल निभाया था पहले मुकाबले में और उसके बावजूद आपको हार का सामना करना पड़ा था। यहाँ पर एक डेब्यूटेंट थे और बाकी जो खिलाड़ी तो कोई भी फॉर्म में नहीं था। अगर हम जायसवाल को हटा दें तो बल्लेबाजी क्रम अपनी जो भारतीय टीम की है बहुत खराब प्रदर्शन कर रही थी। जिस तरीके से कमबैक हुआ शुभमन गिल का, बहुत इंपॉर्टेंट था उनको पर्सनली भी उनके लिए और टीम के लिए भी, और जिस तरीके का नतीजा था बहुत बढ़िया था। एक बार नजर डालेंगे हम Rohit Sharma के बयान पे, उन्होंने बयान दिया है मुकाबला जीतने के बाद, तो उस पर भी एक बार नजर डालते हैं।
बुमराह हमारे लिए एक चैंपियन खिलाड़ी हैं। जब आप इस तरह का खेल जीतते हैं तो आपको समग्र प्रदर्शन को भी देखना होता है। हम बल्ले से अच्छे थे, आप जानते हैं कि इन परिस्थितियों में टेस्ट जीतना आसान नहीं है। हम चाहते थे कि हमारे गेंदबाज आगे बढ़े और उन्होंने वैसा ही किया। वो एक अच्छा खिलाड़ी दिखता है और अपने खेल को अच्छी तरह समझता है। आशा है वो विनम्र बने रहेंगे। विकेट वास्तव में बल्लेबाजी के लिए अच्छे थे। अगर मुझे कुछ कहना हो तो बहुत से बल्लेबाजों ने शुरुआत तो की लेकिन बड़ा स्कोर नहीं बना सके। लेकिन मैं समझता हूं कि वो युवा हैं और खेल में नए हैं। हमारे लिए उन्हें विश्वास दिलाना महत्वपूर्ण है। ऐसी युवा टीम का इस तरह की टीम से मुकाबला करने पर मुझे बहुत गर्व है। खेल के इस प्रारूप को खेलने के मामले में बहुत से लोग काफ़ी युवा हैं। इसे पूरी तरह से ठीक होने में कुछ समय लगेगा। मैं चाहता हूं कि वो बिना किसी दबाव के खुलकर खेले। पिछले कुछ वर्षों से इंग्लैंड अच्छा cricket खेल रहा है।
जिस तरीके से आपने देखा Rohit Sharma ने कॉन्फिडेंस दिखाया युवा बल्लेबाजों पे, उनका मानना है कि हाँ बहुत सारे बल्लेबाजों ने स्टार्ट दिया लेकिन बहुत अच्छा स्कोर नहीं बना पाए, उससे नाराज और नाखुश नहीं दिख रहे हैं कप्तान। उनका ये कहना है कि हम बैक करेंगे और ये जो खिलाड़ी हैं अभी इंग्लैंड के आगे उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, इनको टाइम देना पड़ेगा और फ्यूचर में बहुत अच्छा करेंगे। उन्होंने टीम यूनिटी की बात की, जो हमें दिखा भी दूसरे मुकाबले में, जिस तरीके से फील्डिंग हुई, जिस तरीके से श्रेयस अय्यर ने थ्रो मारा, ben stokes को आउट किया, तो हमें टीम यूनिटी, टीम वर्क तो दिखा और उन्होंने भी उस बात की तारीफ की और साथ ही साथ बताया किस तरीके से बुमराह ने गेंदबाजी करी, किस तरीके के दिग्गज हैं वो। तो जिस तरीके का श्वेता इनका बयान था, मुझे लगता है कि कॉन्फिडेंस दिखा रहे हैं और बहुत ज़्यादा जो चेंजेस हैं के एल राहुल आएंगे तो मुझे लगता है बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे टीम में। श्रेयस अय्यर को मुझे लगता है इनके बयान के हिसाब से तो शायद बैक किया जाए।
बिल्कुल, क्योंकि जैसा कि Rohit Sharma ने अपने स्टेटमेंट में बोला है कि ये चाहते हैं कि इनकी कप्तानी में जो यंग प्लेयर्स हैं वो किसी भी दबाव में ना खेले। और हमने हमेशा ही देखा है, शुभमन गिल ने भी जब सेंचुरी लगाई थी तो वही वो भी Rohit Sharma की तारीफ करते हुए नजर आए थे, राहुल द्रविड़ की तारीफ करते हुए नजर आए थे कि उन लोगों ने मेरे पे भरोसा जताया, अगर वो लोग नहीं होते तो शायद ये सेंचुरी मेरी नहीं आती, मुझे खुद पे इतना ट्रस्ट नहीं होता।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये जो बैक करते हैं बार बार प्लेयर्स को, ये बहुत अच्छी चीज़ है। और हमेशा से जब से Rohit Sharma कप्तान बने हैं, राहुल द्रविड़ कोच बने, तब से हमने हमेशा से ही देखा है कि यंगस्टर्स को बहुत ज़्यादा मौका दिया गया। भले सीनियर प्लेयर को आप इतना ज़्यादा मौका नहीं दे रहे हो, रेस्ट पे उनको भेज देते हो, लेकिन यंगस्टर्स को बहुत ज़्यादा मौका मिला है। और यही वजह है कि शुभमन गिल का कमबैक हुआ। और मुझे लगता है कि अगर श्रेयस अय्यर को भी एक चांस अगर आप देंगे तो मुझे लगता है श्रेयस अय्यर का भी कमबैक कहीं ना कहीं हो जाएगा।
बिल्कुल, जिस तरीके से कप्तान Rohit Sharma और हेड कोच राहुल द्रविड़ भरोसा दिखाते हैं युवा खिलाड़ियों पे, हमने देखा इनके दौर में बहुत सारे युवाओं ने डेब्यू किया, बहुत सारे युवाओं को मौका मिला और ख़राब परफॉर्मेंस के बावजूद उन्हें बैक किया जाता है, उन्हें मौका दिया जाता है। तो ये एक अच्छी चीज़ है क्योंकि ख़राब परफॉर्मेंस, ख़राब दौर है हर एक खिलाड़ी का आता है। तो जिस तरीके से ये आ, मतलब बैक करते हैं खिलाड़ियों को, और हर एक खिलाड़ी, यशस्वी जायसवाल ने भी उनकी तारीफ की थी, शुभमन गिल ने भी उनकी तारीफ की, हर एक युवा खिलाड़ी काफ़ी खुश रहता है दोनों ही कोच से भी और कप्तान से भी। बाकी आपकी क्या राय है Rohit Sharma को लेकर, आपकी क्या राय है जिस तरीके से भारतीय टीम ने यह मुकाबला जीता, कमेंट बॉक्स में बताइए। और जाते जाते toofan sports को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिए।